Welcome to the online class students. आज हम करने वाले हैं हमारी जो क्लास फोर्थ है उसकी इंग्लिश का chapter chapter number six birthday party, जन्मदिन पार्टी। तो हम बात करने वाले हैं जन्मदिन पार्टी के बीच में। तो किसकी स्टोरी है ये? रवि की स्टोरी है। रवि अपनी बर्थडे पार्टी के बारे में हमें बता रहा है। येस्टरडे, येस्टरडे हम बोलते हैं बीते हुए कल के लिए। येस्टरडे का इस्तेमाल होता है बीते हुए कल के लिए। Yesterday I had my birthday, यहाँ वो बता रहा है कल मेरा जन्मदिन था। There was a party at my home, मैंने मेरे घर पे क्या की थी? एक पार्टी की थी। All of my friends were there, मेरे सारे मित्र जो थे उधर मेरे साथ आए थे, मेरे बर्थडे पे आए थे। मैं रवि हूँ, कल मेरा जन्मदिन था और मेरे घर पर एक पार्टी थी, मेरे सारे मित्र वहाँ थे। My mom baked a big cake, मेरी माँ ने एक बहुत ही बड़ा सा केक बनाया। It was soft and creamy, ये मुलायम और क्रीम वाला था। There were seven candles on it, उस पर सात मोमबत्तियां थी। My elder brother and sister, मेरे जो बड़े भाई तथा बहन थे उन्होंने क्या किया था? Put up balloons, put up balloons, उन्होंने गुब्बारे लगाए थे। They also decorated the house with colourful buntings and balloons, उन्होंने जो घर है कैसे सजाया था? रंग बिरंगी झाल झालरों से। बंटिंग्स का मतलब होता है झालरों से और गुब्बारों से घर को सजा दिया था। एक बार वापस देख लेते हैं, मेरी उनके घर वालों ने क्या किया था? मेरी माताजी ने बड़ा सा केक बनाया, ये मुलायम और क्रीम वाला था। इस पर सात मोमबत्तियां थी, तो इससे क्या पता चल रहा है रवि कितने साल का हुआ? सात साल का हुआ। मेरे बड़े भाई तथा बहन ने क्या किया था? गुब्बारे लगाए थे। उन्होंने रंग बिरंगी झालरों तथा गुब्बारों से घर को सजा दिया था। अब नेक्स्ट यहाँ बता रहा है my father, my grandfather gave me a pen, मेरे दादाजी ने मुझे क्या दिया? उपहार में एक pen the. My grandmother gave me a shirt and jeans, मेरी दादी जी ने मुझे एक शर्ट यानी कि कमीज, शर्ट, शर्ट किसे बोलते हैं? कमीज और जीन्स जो थी वो दी। My father bought me a bicycle, मेरे पिता ने मुझे एक साइकिल खरीद करके दी। अब यहाँ गिफ्ट की बात कर रहे हैं, दादाजी ने क्या दिया इसे? पेन दी। दादी जी ने इसे एक जीन्स और कमीज शर्ट दी और पिताजी ने इसको एक साइकिल खरीद के दी। I had got many presents from my friends. Presents का मतलब क्या होता है? उपहार। गिफ्ट का मतलब भी उपहार होता है। मेरे को मुझे अपने दोस्तों से बहुत से उपहार प्राप्त हुए। We sang songs and danced, हमने गाना गाया और हम नाचे भी। We also played lots of games, हमने बहुत सारे खेल भी खेले थे। We had lots of fun at at the birthday party, हमने जन्मदिन की पार्टी पर बहुत ही ज़्यादा मनोरंजन किया, एंजॉय किया।
तो स्टूडेंट्स एक बार हम देख लेते हैं हमारी वर्ड मीनिंग्स पे। येस्टरडे का मतलब होता है बीता हुआ कल या फिर जाने वाला कल। बर्थडे का मतलब होता है जन्मदिन। पार्टी का मतलब होता है दावत। फ्रेंड का मतलब होता है मित्र। बेक्ड का मतलब होता है गरम कर कर बनाना। फिर हम देखते हैं सॉन्ग का मतलब होता है गाना। सॉफ्ट का मतलब होता है मुलायम या फिर नर्म। कैंडल होती है मोमबत्तियाँ। ब्रदर होते हैं भैया एंड सिस्टर होती है बहन। हमने देखा था कि जो यहाँ पे रवि है उसकी कैसे ब्रदर एंड सिस्टर है, एल्डर है या यंगर है? एल्डर यानी कि उससे बड़े ब्रदर एंड सिस्टर है। बैलून को गुब्बारे होते हैं। डेकोरेट का मतलब होता है सजाना। हमने क्या देखा था उसके एल्डर ब्रदर एंड सिस्टर ने घर कैसे सजाया था? बंटिंग यानी कि झालरों से और बैलून्स गुब्बारों से सजाया था। बंटिंग का मतलब होता है झालर, जैसे कि हमने अभी देखा। ग्रैंडफादर होते हैं दादाजी। शर्ट, जैकेट और ये जो जीन्स है, ये चीज़ इसको क्या मिली थी? गिफ्ट में मिली थी। गेव का मतलब होता है देना या फिर दी। हमने क्या देखा था कि इसकी दादी ने इसको क्या दिया था? His grandmother gave him a shirt and jeans. Bought का मतलब होता है खरीदना। प्रेजेंट मतलब उपहार। डांस का मतलब होता है नृत्य करना और फन का मतलब होता है मनोरंजन। ओके स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ पर पे वापस देख लेते हैं हमने स्टोरी क्या पढ़ी थी। हमने रवि की जो स्टोरी है वो पढ़ी थी। हमने देखा था कल पे, बीते हुए कल पे क्या था, येस्टरडे पे उसका जन्मदिन था जिसपे उन्होंने दावत रखी थी। हमने देखा था कि उसका केक किसने बनाया था, उसकी माताजी ने उसका केक बनाया था। फिर हमने देखा था कि उसके भाई बहनों ने साथ मिलकर पूरा घर सजाया था। इसके बाद हमें ये बताया था कि उसके दादाजी ने क्या एक पेन गिफ्ट की, उसकी दादी जी ने एक शर्ट और पैंट, जीन्स और उसके पिताजी ने उसे एक बाईसाइकिल यानी कि जो साइकिल है वो खरीद करके दी। फिर हमने देखा था उसके दोस्तों ने भी उसे बहुत से उपहार दिए। इसके बाद स्टूडेंट्स हमने देखा था कि उसके जो दोस्त थे वो उसके साथ नृत्य कर रहे थे और बहुत ही ज़्यादा फन यानी कि इंजॉय कर रहे थे, मनोरंजन कर रहे थे। फिर हमने इसके जो शब्दार्थ है उन्हें देखा। नेक्स्ट हम चलते हैं ग्रामर व्याकरण की तरफ। हमारे पास है सिंगुलर नंबर, प्लूरल नंबर यानी कि एक वचन और बहुवचन है। पार्टी का मतलब होता है दावत। अगर हमें बताना है कि कहीं पे बहुत सी दावतें हैं तो क्या लिखेंगे? पार्टी को वाई को क्या कर देंगे हम? पार्टी के वाई को रिप्लेस करके आई ई एस लगा देंगे तो ये क्या हो जाएगा? पार्टीज। यहाँ देखिए बहुत सी दावतें। बलून को अगर हमें बहुवचन बताना है तो सिंपली इसके आगे एस का एडिशन, एस को जोड़ देंगे। पेन में भी ऐसे ही करेंगे, एस को जोड़ देंगे। एक पेन से बहुत सी पेन। प्रेजेंट यानी कि उपहार, उपहार को अगर हमें बताना है बहुत से थे तो क्या करेंगे? एस जोड़ देंगे। फिर हमें गेम को बताना है तो सेम ऐसे ही।
फ्रेंड्स पे भी ऐसे ही, केक पे भी ऐसे ही जोड़ देंगे। गेम होता है खेल, फ्रेंड होते हैं मित्र और केक होता है जो हमने स्टोरी में देखा था। तो नेक्स्ट हम चलते हैं, हमने किए इसके बहुवचन और एक वचन देखे। नेक्स्ट हम यहाँ पर पे देख रहे हैं अपोजिट शब्द यानी कि विलोम शब्द यहाँ हम देख रहे हैं। विलोम शब्द एल्डर दिया गया, एल्डर मतलब बड़े, एल्डर का मतलब क्या होता है? बड़ा। तो छोटा क्या बोलेंगे हम? यंगर यानी कि छोटा। कलरफुल होता है रंगीन, तो कलरफुल का अपोजिट यानी कि विलोम क्या होगा? बेरंग यानी कि रंगहीन, तो उसका मतलब क्या होता है? कलर लेस। नेक्स्ट देखते हैं बिग, बिग का अपोजिट हमें पता ही है स्टूडेंट्स का होता है स्मॉल। सॉफ्ट यानी कि नरम या मुलायम, तो इसका अपोजिट क्या होगा? हार्ड या फिर कठोर। फ्रेंड यानी कि मित्र, तो इसका अपोजिट क्या होगा? एनिमी या फिर फो यानी कि दुश्मन। बॉट होता है खरीदना, तो बॉट का उल्टा अपोजिट क्या होगा? बेचना यानी कि सोल्ड या फिर सेल भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है, What did Ravi's father buy? Ravi के पिता क्या खरीद के लाए थे? हमने देखा था वो बाईसाइकिल खरीद के लाए थे। What did grandfather give? A pen, उन्होंने एक पेन कलम दी थी। What, how was the cake? It was soft and creamy. कैसा था cake? It was soft and creamy. फिर हमने देखा था what did Ravi get from his friends? Presents यानी कि उपहार जो थे वो उसे अपने दोस्तों से क्या थे, मिले थे, राइट। हमने यही देखा था। नेक्स्ट हमारे पास है, हमें सही पे सही का चिन्ह लगाना है। Who gave him a pen? Father, grandmother या ग्रैंडफादर? पेन किसने दी थी? हमने देखा था उसको अपने दादा ने पेन दी थी। नेक्स्ट है the cake was soft, soft and creamy या क्रीमी, तो हमने देखा था the cake was soft and creamy. They decorated the house with balloons, bunting and balloons या बंटिंग्स किससे किया था? झालरों और गुब्बारों से उसने किया था। नेक्स्ट हमारे पास है फिल इन दी ब्लैंक्स है। We had dash of fun at the birthday party. We have lots, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन क्या है? Lots of fun. Next है they dash the house with buntings and balloon. Bunting and balloon के साथ सजाया था यानी कि decorated the house with buntings and balloons. Next है it was soft and dash, कैसा था cake? Soft and creamy cake था वो।
Next, I had many dash from my friends. I had many presents. उसको बहुत सारे जो है उपहार मिले थे अपने दोस्तों से। They were dash candles on it. कितनी कैंडल्स थी? सेवन कैंडल्स थी। कितनी थी? सात कैंडल्स थी। वो सात साल का हुआ था। ओके स्टूडेंट्स, हमने क्या देखे आप फिलअप्स और देखे क्या टिक दी करेक्ट आंसर। अब हम चलते हैं नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन आंसर की तरफ। What did his grandmother give him? A shirt and a jeans, एक कमीज और एक जो जीन्स है वह दी। What did they do on their birthday party? Lots of fun and dance. बहुत सारा मनोरंजन और नृत्य किया था। How many candles were there on the cake? Seven. Who put up the balloon? Ravi's elder brother and sister. इन्होंने केक पे जो है बलून लगाई थी, राइट? ओके स्टूडेंट्स, तो ये थे हमारे क्वेश्चन आंसर, है ना। नेक्स्ट हम यहाँ पर पे देख रहे हैं, हमारे पास दिया गया हमें वचन बदल करके लिखना है, इसमें हमें वचन बदल करके बताना है। तो स्टूडेंट्स ये वाला जो प्रश्न है ये हमने ऑलरेडी कर रखा है, तो ये क्या होगा, ये आपका एच डब्ल्यू होमवर्क या फिर आप ले लीजिए गृह कार्य है, इसे आपको अपनी बुक में सॉल्व करना है। ओके स्टूडेंट्स, सो हमने क्या देखी थी, एक जन्मदिन पार्टी की स्टोरी देखी थी। ओके, तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, ये पार्ट यहीं खत्म होता है। Thank you and have a nice day.